इस वीडियो में आप सीखेंगे कि x raise to the power four minus one और x raise to the power seven minus one का HCF क्या होगा। तो देखो, जब हमारे पास छोटे होते हैं जैसे एक्स स्क्वायर माइनस वन और एक्स क्यूब माइनस वन, अगर हमें इसका निकालना है तो इनके हम फैक्टर्स आराम से निकाल सकते हैं कि ये होता है x plus one into x minus one और ये होता है x minus one x square plus x plus one. तो बड़े आसानी से ये हम देख के बता सकते हैं कि इसका जो HCF होगा इन दोनों का, ये होगा x माइनस वन, ठीक है, क्योंकि ये दोनों में कॉमन है। लेकिन अगर हमारे पास इस तरह से x रेज टू पावर ये फोर माइनस वन, ये x power seven minus one है, तो इसका कैसे करेंगे? तो यहाँ पे अब देखो, इनका फैक्ट एक, एक बारी के लिए x power four minus one का फैक्टर तो फिर भी कर सकते हैं, इसका फैक्टराइजेशन बड़ा मुश्किल और बड़ा लंबा है। तो यहाँ पे हम डिवीज़न मेथड अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो डिवीज़न मेथड अप्लाई करके हम इनका HCF निकालेंगे। चलिए, तो यहाँ पे x power seven minus one इसको डिवाइड कर करेंगे हम x power four minus one. अब आपको पता है, अगर आपके पास जैसे ट्वेंटी एट और थर्टी फाइव है, इनका HCF कैसे निकालते हैं? डिवीज़न मेथड से। तो हम थर्टी फाइव अंदर रखते हैं, ट्वेंटी एट ये लिखते हैं, फिर ये एक बार जाता है तो ये हो जाता है ट्वेंटी एट, फिर यहाँ पे आया सेवन, फिर ये जो ट्वेंटी एट है यहाँ पे लिखते हैं और ये आ जाएगा सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट और हमारा आंसर आ गया सेवन, क्योंकि इसने सबसे लास्ट में डिवाइड किया। जैसा हमने यहाँ पे किया है एग्जैक्टली हमें सेम प्रोसेस यहाँ फॉलो करना है इसके साथ में, ठीक है ना। अच्छा, तो ये होगा x raise to the power three. अब यहाँ पे आपको डिवाइड करना आना चाहिए कि कैसे पॉलिनोमियल्स को डिवाइड करते हैं। तो ये हो जाएगा x seven minus x three, sign change करेंगे, ये एक्स क्यूब नीचे आएगा और माइनस वन हम ये लिख देते हैं, ठीक है। अब फिर same process x power four minus one, फिर ये x टाइम्स जाएगा x power four minus x. अब साइन चेंज करेंगे तो ये हो गया। अब यहाँ पे आया x और ये ऊपर वाला जो माइनस वन है ये यहाँ पे आ जाएगा, और क्योंकि ये तो कट गया ना, जैसे यहाँ कट गया था, और ये जो है यहाँ पे एक्स क्यूब माइनस वन लिख देंगे हम। अब ये एक्स स्क्वायर बाहर जाएगा तो ये हो जाएगा x cube minus x square minus plus x square minus one. अब ये x टाइम्स जाएगा तो ये हो जाएगा x square minus x and यहाँ पे भी साइन चेंज करेंगे तो ये हो गया x माइनस वन और अब ये वन टाइम जाएगा तो ये हो गया x माइनस वन। ओके, और ये कट गए। तो बेसिकली यहाँ पर सबसे लास्ट में डिवाइड किसने किया, x माइनस वन ने, तो इसलिए हमारा जो HCF है that is x minus one. तो अगर आपके पास इस तरह से पॉलिनोमियल्स होते हैं तो इनका हम ऐसे निकालते हैं HCF, ठीक है ना। तो आई होप आपको समझ आया होगा। Thanks for watching, see you in the next video.